अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे अपने अपने घरों में। आज डेट है सेवन ट्वेल्व ट्वेंटी वन और डे है ट्यूसडे। आज मैं आपके लिए ऐसे लेकर आई हूँ बर्ड्स और इंपॉर्टेंस ऑफ बर्ड्स। ऐसे का मतलब होता है मजमून, बर्ड्स का मतलब होता है परिंदे और इंपॉर्टेंस ऑफ बर्ड्स का मतलब होता है Parindo ki ahmiyat। इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन का मतलब होता है तारुफ। Birds are the unique living creatures that have ability to fly. परिंदे जो हैं वो मुनफरिद मखलूक हैं जिनको ये सलाहियत दी गई है कि वो उड़ सकते हैं। They have big feathers to help them to fill to lift their body in air. उनके जो पर हैं वो बड़े होते हैं जिसकी मदद से वो उड़ सकते हैं या अपनी जिस्म को ऊपर उड़ा सकते हैं। They can travel to long distances in air because of these feathers. वो सफ़र जो है वो जो लंबा सफ़र होता है वो उसको बासानी कर लेते हैं अपने परों की मदद से। There are thousands of birds which have unique characteristics. और हज़ारों तरह के परिंदे हैं जिनकी मुनफरिद खसूसियात हैं। Characteristics of birds. Birds have compound eyes. जो परिंदे हैं उनकी गोल आंखें हैं। Their skeleton is very light weight. और उनका जो जिस्म है वो बहुत हल्का है। Which makes it easy for them to fly. और जो इनके लिए बेहतर है कि जिस जिससे वो आसानी से उड़ जाते हैं। Their feet are covered with scales and bodies with feathers. उनके जो पाँव हैं वो ढांपे हुए हैं स्केल से और उनके जो जिस्म है वो ढांपा हुआ है परों से। Feathers are the unique features of birds. जो पर, जो पर हैं उन परिंदों के वो मुनफरिद ही चीज़ है परिंदों के अंदर। They are used for lifting and conserving body heat. और उसे वो लोग उसे यूज़ करते हैं जो उनके पर हैं उसे वो उठाने के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर वो अपनी जिस्म में गर्मी पैदा करने के लिए उसे इस्तेमाल करते हैं। They do not have sweat glands. उनके पसीने वाले जो ग्लैंड्स हैं वो नहीं हैं। They do not have teeth. उनके दांत नहीं हैं। They cut their food with their beak और swallow whole food. वो अपने खाने को अपनी चोंच से काटते हैं या फिर वो उसे निगल लेते हैं। They build their nest in areas like tall trees. और वो अपने घोंसले बनाते हैं लंबे दरख्तों पे। Average life span of a bird is two और टू फाइव ईयर्स। और जो परिंदों की ज़िंदगी है वो दो से पाँच साल है। There is a species of bird called albatross that has survived for forty two years. और एक परिंदों में एक किस्म है जिसका नाम अल्बाट्रॉस है और जो कि ज़िंदा रहता है या forty two years. Qualities of birds. Parindo ki खसूसियात। Each bird has a different and amazing quality. हर परिंदे की एक अपनी मखसूस क्वालिटी है या खसूसियत है। For example peacocks have different feathers. जो मोर है उसके मुख्तलिफ पर हैं। Their feathers spread out widely and boast many colours including green, gold, blue and other hues. जो मोर है जब वो अपने पर फैलाता है तो उसके मुख्तलिफ़ तरह मुख्तलिफ़ रंग के जो पर हैं वो खुल जाते हैं, यानी कि उसमें सब्ज़ भी है, उसमें नीला भी है और बहुत और मुख्तलिफ़ तरह के उसमें रंग शामिल हैं। Then there are humming bird and nightingale who can sing और हमिंग बर्ड और नाइटिंगेल होता है बुलबुल। हमिंग बर्ड और बुलबुल जो है वो गाना गाते हैं। There are some birds that can also mimic sounds like parrots और कुछ परिंदे ऐसे हैं जो कि आपकी नकल उतार सकते हैं, जैसे कि है तोता। Some birds live in inaccessible places. Penguin is one such bird. Penguin एक ऐसा परिंदा है जो कि मुश्किल इलाके में भी रह लेता है। It can also survive in an icy places in the polar regions और वो ज़िंदा रहता है ठंडी जगह पर। Some birds live in water. कुछ परिंदे जो हैं वो पानी में रहते हैं। Crane, swan, water course etcetera such birds. Crane, swan और वाटर कोर्स जो हैं वो ऐसे परिंदे हैं। They can prey on the water for fishes and other small creatures on earth. वो जो है पानी में अपना शिकार ढूंढते हैं, यानी कि मछलियाँ, और इसके अलावा बहुत छोटे छोटे जो मखलूक है उसको ढूंढते हैं ज़मीन के ऊपर। ईटिंग हैबिट्स ऑफ बर्ड्स, परिंदों की खाने की आदत। Eagle, crow, rooster etcetera some birds that eat the flesh of dead or living animals. उकाब और कौवा एक ऐसे, कौवा ऐसे परिंदे हैं जो कि जो जान, जो ज़िंदा जानवर हैं उनका गोश्त खाते हैं या उनकी जिल्द खाते हैं। Some birds sit on the bodies of living beings like cows, buffaloes and eat the parasites on their bodies. और कुछ जो बर्ड्स हैं, यानी कुछ जो परिंदे हैं वो इंसानों के जिस्म पर बैठते हैं और उनके ऊपर से जो है वो जरासीम खाते हैं, जैसे कि काउ, बफलोज, जैसे कि गाय, भैंस। Voices of birds. Okay, some birds sit on the bodies of living beings like cows, buffaloes and eat the parasites on their bodies. इसका मतलब ये है कि कुछ जो परिंदे हैं वो uh, बैठते हैं इंसानों के ऊपर और जानवरों के ऊपर, ठीक है, और वो हैं काउज, बफलोज के ऊपर भी बैठते हैं ताकि वो उनके जिस्म में जरासीम को उठा सकें। वॉइसेस ऑफ बर्ड्स, परिंदों की आवाज़ें। The soft tone of some birds attract us. Cuckoo, papaya, parrot etcetera are all convincing of the melodious sounds of birds. जो कुछ परिंदे हैं उनकी आवाज़ें जो वो बहुत सुरीली हैं, और कुकू, पपाया और जो तोता है वो ऐसे परिंदे हैं जिन जो बहुत अच्छा गाना गाते हैं। There is a great discussion of his voice in literature. और इन परिंदों की जो है वो इन परिंदों की आवाज़ों की का ज़िक्र जो है वो लिटरेचर में किया गया है, और ख़ास तौर पे कुकू की। He has great praise in composition of poets. और जो कुकू जो परिंदा है वो एक ऐसा परिंदा है जिसकी आवाज़ को शायर भी पसंद करते हैं। Importance of birds, Parindo ki ahmiyat। Birds are a very important part of ecosystem and food chain. परिंदे जो हैं वो इकोसिस्टम और फूड चेन का एक अहम हिस्सा हैं। Bird disperse seeds which grow into a new beautiful plant. परिंदे जो हैं वो बीज को फेंकते हैं और उसके बाद जो वो एक खूबसूरत पौधा बन जाता है। In this way they play their role in environment to spread beautifully. और उसके बाद इस तरह से जो इस तरह से जो परिंदे हैं वो माहौल को खूबसूरत बनाते हैं या वो माहौल में अहम किरदार अदा करते हैं। कंक्लूजन, आखिरकार या नतीजा, Birds provide so much to this world and us. परिंदे जो हैं वो इस दुनिया को और हमें बहुत कुछ मुहैया करते हैं या देते हैं। They are an integral part of our environment. वो हमारे माहौल का हिस्सा हैं। Unfortunately they are in danger. और वो उनकी जान को ख़तरा है because of hunting, क्योंकि शिकार की वजह से। Now it is our duty to protect them. अब हमारा ये ज़िम्मेदारी है, हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम उन्हें बचाएं and save our ecosystem from falling apart. अपने इकोसिस्टम को गिरने से बचाएं। अगर आपको मेरा ये ESSAY BIRDS OR IMPORTANCE OF BIRDS पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और मैं आज फिर दोबारा से उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है और जिनको मेरे एसे पसंद आ रहे हैं। आप सब लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल के बारे में दूसरे लोगों को भी बताएं ताकि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.